I think CAM, COVID-associated mucormycosis, mucormycosis एक fungal infection है, इसके जो spores हैं इस fungus के, वो मिटी में भी पाये जाते हैं, हवा में भी पाये जाते हैं, कुछ हद तक ये कहते हैं कि food में भी पाये जाते हैं, लेकिन ये fungus जो है low virulence है, usually infection नहीं करता है, और अगर हम COVID से पहले की बात करें, तब भी ये fungal infection देखा जाता था, लेकिन इसके incidence बहुत कम थी, और rare infection था, उन लोगों में देखा जाता था, जिनकी sugar बहुत जादा है, diabetes uncontrolled है, या जिनको transplant हुआ हुआ हुआ, और फिर वो immunosuppressant drugs पे, जिससे उनकी immunity कम है, या cancer के ऐसे patients हो, जो chemo therapy पे हैं, आम लोगों में ये usually नहीं पाय जाते हैं, तो इसलिए ये नहीं ममारी नहीं है, लेकिन COVID के कारण और COVID की treatment के कारण इसके cases अब काफी ज़्यादा देखने में आ रहे हैं, कई शेत्रों में काफी अधिक मात्रा में cases report किये जा रहे हैं, अगर हम AIMS की ही बात करें तो हमारे यहां almost 23 cases हैं, जो भी admitted हैं, जिन कई राजें ऐसे हैं, जिन में 400-500 से ज़्यादा cases उन्होंने report किये हैं, COVID के उनके पास अभी positive हैं, यह जो बमारी है वो या तो face को effect करती है, जिसको हम कहते हैं, rhino orbital cerebral mucormycosis, जिसके कारण नाक में आंक की जो orbit है उसमें यह brain के अंदर infection फैल सकता है, जिससे लोगों की vision भी रोशनी जा सकती है, और कुछ हद तक अभी brain में भी infection हो सकता है, साथ में यह फेफडे में भी फैल सकता है, जिसको हम कहते हैं, pulmonary mucormycosis, दोनों में कुछ लक्षन है, जैसे अगर rhino orbital cerebral mucormycosis है, तो headache हो सकता है, सिर में दर्द हो सकती, नाक ब्लॉक हो सकता है, नाक से secretions आ सकती है, जो हरे रंग की हो, या नाक से secretion आ सकता है, या एक चेहरे में sensation कम हो सकती है, एक side में चेहरे में sojish हो सकती है, या skin में discoloration हो सकता है, अगर फेफडे में हो तो बखार हो सकता है, चाती में दर्द हो जाती है, खांसी होती है, खांसी में खून आ सकता है, लेकिन most important issue यह है कि यह fungal infection अब ज्यादा क्यूं देखा जा रहा है और उसके क्या कारण है और क्या preventive aspects हम कर सकते हैं एक तो यह है कि जो covid infection है उसके कारण भी यह एक risk factor है covid infection में जो हमारे एक हम अगर हम blood counts देखें तो एक cell line जो है जो हम lymphocytes कहते हैं वो कम हो जाते हैं लिम्फोपीनिया हो जाते हैं तो उसके कारण body में जो cd4 cd8 cells हैं वो कम होते हैं और उसके कारण opportunistic infection fungal infection के chances बढ़ जाते हैं यह first wave में भी देखा गया था और अगर हम 2003 SARS की बात करें तो तब भी अगर data देखें तो तब भी fungal infection कुछ हद तक जादा report किया गया था लेकिन इस दफा जो हम इसको ज़्यादा देख रहे हैं उसके कारण दो और हैं एक कारण यह है कि कई ऐसे patients हैं जिनको diabetes है sugar की तकलीफ है और अगर वो control ना हो तो उनमें भी यह fungal infection के chances ज़्यादा होते हैं और तीसरा जो बहुत important कारण है miss use of steroids steroids जो patients ले रहे हैं जिनको diabetes है और साथ में covid है अगर यह तीनों चीजें कठी मिल जाएं तो वो chances of fungal infection एकदम बढ़ जाते हैं इसलिए इसको रोकने के लिए सबसे पहले तो miss use of steroids जो है वो हमें कम करना पड़ेगा और जैसे पहले भी कहा था कि जो patients जिनको mild disease है जिनको oxygen की ज़रूद नहीं है और जिनको early stage में जो covid infection है उनमें steroids देने से नुक्सान जादा है फैदा कोई नहीं है जो recovery trial है उसने भी यही दिखाया था कि अगर हम steroids mild patients में देते हैं तो morbidity और mortality because of secondary infection जादा होता है इसलिए अगर किसी को covid है mild infection है, बुखार है, saturation maintained है, खांसी है लेकिन और कोई ऐसे लक्षन नहीं है कि oxygen कम हो रही है तो steroids नहीं देने चाहिए क्योंकि उससे आगे जाके fungal infection के chances हो सकते हैं specially अगर उनको उस व्यक्ति को diabetes भी है, दूसरा है diabetes या sugar control वो बहुत ज़रूरी है क्योंकि जिन लोगों का sugar control नहीं होता उसमें ये fungal infection ज्यादा पाया जाता है, तो ये बहुत ज़रूरी है कि जिन लोगों को भी diabetes है या जो steroids ले रहे हैं वो अपना sugar check कर रहें क्योंकि कई द diabetes है तो और भी ज़्यादा ज़रूरत है कि जब COVID infection है या आप steroids ले रहे हैं तो sugar को regularly monitor करें, तीसरी चीज ये है कि मास्क अपना लगा के रखें, जैसे मैंने का ये sports है, हवा में भी इसके fungus हो सकता है, मास्क लगाना ज़रूरी है, specially अगर आप कोई construction site पे जा रहे हैं, जहां पे इसके fungus के chances ज़्यादा हो सकते हैं, तो ये बहुत ज़रूरी चीज है कि अगर हम steroid ले रहे हैं, तो उसको misuse ना करें, दूसरा ये important चीज है, steroids का dose जो है, high dose steroids कई दफ़ा दिये जाते हैं, उसका भी कोई फैदा नहीं है, डेटा यही कहता है कि mild to moderate dose steroids are good enough, अगर हम बहु भी शो करता है कि 5-10 दिन तक maximum steroids की ज़रूत पड़ती है, majority of covid patients में, बहुत लंबे time steroids देने से भी sugar control becomes more difficult और ये जो fungal infection इसके chances भी बढ़ जाते हैं, तो मैं ये ही कहना चाहूंगा कि इनके cases अब ज़्यादा report किये जा रहे हैं and we must work aggressively कि हम इसको इसके cases कम करें और दूसरी ये भी important चीज है कि इसको suspect जल्दी किया जाए जिससे आगे जाके loss of vision या और कोई serious infection brain में ना हो, तो इसलिए अगर आपको जब भी कोई patient discharge होता है, तो जो मैंने लक्षन पता हैं, अगर किसी को कोई भी ऐसे लक्षन हो, तो doctor से ज़रूर संपर्क करें, अपना sugar control करें और अपन necessary हैं, तो उसको बंद करना चाहिए.